एक विशाल समारक बनाने के लिए क्या चाहिए? लाखों टन कॉंक्रीट लाखों मेट्रिक टन लोहा हजारों मेट्रिक टन तांबा और मजबूत इरादा लेकिन बात जब किसी विशाल प्रपधा की हो तब प्रतिमा भी उतना ही विराथ होनी चाहिए पस ऐसा ही कुछ इत्यास है विश्व की सबसे बूची प्रतिमा के निर्मार के पीछे जिसके लिए हमें एक सदी पीछे जाना पड़ेगा जब भारत अंग्रेजों का भुला हुदा उस वक्त एक सफल बैरिस्टर ने कांधी जी से प्रभावित हो कर पोर पैंट छोड़, खादी धारगी उन्होंने भारत को आजाग तो करवाया है साथ ही एक और अखंड भारत का सबना भी साका की और वो थे सत्याग्रह की वोज के सेना पड़ेग वो थे हमारे लोह पुरश सरदार वल्लब भाई पटे खेडा और बारडोली सत्याग्रह से अंग्रिजों को जुकाने वाले सरदार पटे किसानों के नेता यानी सरदार जरजर सोमनाथ मंदिर के जीनरोधार का अभूतपूर्व कदम उठाने वाले भी सरदार सूखे से परिशान गुजरात की जनता के लिए नर्मदा नदी पर विशाल बांध का पहला सपना देखने वाले भी तो वो ही थे सरल, साहसिक और सेवक ऐसे थे हमारे सरदार वल्लब भाई पटेल उनकी सूजबूज के बिना देश एक न हुआ होता सरदार साहब ने अपना सर्वस्व भारत माता के चरणों में समर्पित कर दिया लेकिन सालों तक उनके बारे में किसी ने नहीं सोचा लेकिन हमारे प्रधान मंत्री नरेंद्र भाई जब गुजरात के मुख्य मंत्री थे तब उन्होंने एक विचार दिया सरदार साहब को अब तक की सबसे भव्वे श्रद्धांजली देने का विचार लेकिन इतनी विशाल प्रतिभा के धनी को श्रद्धांजली कहां, कब और कैसे दी जा सकती है ऐसा क्या कर सकते हैं जिससे युगों तक सरदार को दुनिया गर्व से याद रखे जिसे देख कर हर हिंदुस्तानी का सिर गर्व से उँचा हो जाए जिसे देख दुनिया दंग रह जाए, ऐसा कुछ करके दिखाना था और उसी भाव से जन्भ हुआ, सरदार साहब की भव्याती भव्य और विश्व की सबसे उँची प्रतिमा के निर्मान के निर्णे का Statue of Unity अखंड भारत के प्रणेता को राष्ट्र की सर्वश्रेष्ट श्रद्धान चले लेकिन सवाल ये था कि 182 मीटर उँची प्रतिमा का निर्मान कहा होगा और फाइनली सिलेक्शन हुआ साधुबेट का अनेकों कारण है इस जगह के सिलेक्शन के लिए पहला तो मान नर्मदा गुजरात की जीवन रेखा कहलाती है क्योंकि 10,000 से जादा गाओं, 1,500 से जादा शहर और गुजरात के 4 करोड लोगों को पीने और सिंचाई के लिए इससे पानी मिलता है दूसरा ये कि ये बांध सरदार साहब की ही कलपना थी और तीसरा गुजरात के इस आदिवासी क्षेत्र का विगास हो सके 2013 में सरदार पटेल की 130 वी जन्म जैनती के अबसर पर 31 अक्टूबर को नरेंद्र भाई ने किया इस मारक स्थल का भूमी पूजन ये एकता का स्भारक है और एकता का संदेश है कि भाशा अनेक भाव एक राज्य अनेक राष्ट्र एक बंथ अनेक लक्ष एक बोली अनेक स्वर एक रंग अनेक तिरंगा एक समाज अनेक भारत एक रिवाज अनेक संसकार एक जोजना अनेक मकसद एक कार्य अनेक संकल्प एक राह अनेक मंजील एक पहनावा अनेक प्रतीभा एक चहरे अनेक मुस्कान एक ये एक्टा का संदेश लेकर के हम चले और भाईव भनो ये भारत की विशेष्टा है विवीतता में एक्टा यही भारत की विशेष्टा है और इसके साथ ही निर्मार कारे शुरू हुआ दुनिया के सबसे उंचे स्टैचू का जो ब्रजिल के Christ the Redeemer, रश्या के The Motherland Calls, USA के Statue of Liberty, जपान के Yushiki Daibutsu और चाइना के Spring Temple बुद्धा से भी उंचा विश्व का सबसे उंचा स्टैचू होगा लेकिन नरेंद्र भाई का सपना था कि इस मारक से जन जन जुड़े इसलिए ही 2013 में सरदार बल्लब भाई पटेल राश्ट्रिये एकता ट्रस्ट की रचना की गई और देश भर में संदेश पहुँचाने के लिए शुरू की गई Statue of Unity Movement साथ ही साथ सुराज अभियान में दो करोड लोगों ने सुशासन के विचारों को व्यक्त करते हुए सुराज पेटिशन साइन की जो बनी दो करोड लोगों के साइन के साथ विश्व की सबसे बड़ी पेटिशन और लौपुरुश और किसान पुत्र के समारक के लिए लोहा कैंपेन भी शुरू किया गया और देश भर के किसानों को इस से जोड़ा गया और तीन महीने में ही 5 लाक से जादा किसानों ने दिया 5,000 मेट्रिक टन लोहे के अउजार का दान हजारों टीमों ने देश भर के किसानों के खेट से बिट्टी कठा की सरदार साहब के निर्वार दिवस पर 15 दिसंबर 2013 को रन फो यूनिटी मैराथॉन का आयोजन किया गया और गुजरात के लाखों लोगों ने सरदार साहब के लिए दोड लगाए आप ही सोचीए 2332 करोड रुपे की लागत से 58 मीटर के बेस लेवल पर खड़ी होने वाली ये 182 मीटर उंची प्रतिमा बनाने के लिए कितना सामान और मेहनत लगी होगी इस विराट समारक के निर्मार के लिए दुनिया के सबसे अच्छे एंजिनियर्स, प्लैनर्स और विशेशग्यों की श्रेष्ट टीम का गठन किया गया ये विराट कारे सिर्फ 42 महीने की समय अवधी में पूरा किया गया स्टैचू की डिजाइन पर सरदार जैसा ही भाव एक-एक रेखा का भी डीटेल किया गया सरदार साहब की इस प्रतिमा का प्रभाव भी उनके विक्तित्व जैसा ही होना चाहिए इसी संकल्प के साथ उस पर ब्रॉंज ख्लैडिंग यानि की कांसे की परत चढ़ाने का तै किया गया जिससे उसकी भविता और भी बढ़े और ब्रॉंज पैनल्स का काम निखारने के लिए बुलाया गया कला के क्षेत्र में पद्म श्री और पद्म भूशन प्राप्त करने वाले आर्टिस्ट राम सुतार को उनके हाथ जिस मूर्ती को छूते हैं वो मूर्ती जीवंत हो जाती है ये वही रामसुतार हैं जिन्होंने संसत परिसर में महात्मा गांधी समेथ अनेक प्रतिमाओं के जरिये अपनी कला प्रदर्शत की है। जहां सपना ही इतना विराठ हो, वहां साधन सामगरी भी उतनी ही जादा होगी ना। 2700 कारीगरों की मेहनत ने बढ़ाया है इस प्रतिमा की गरिमा को। इसकी समीक्षा समय समय पर होती रही। क्योंकि सरदार पटेल को श्रद्धानजली देने के साथ साथ ये गुजरात के गौरव की बात है। इस Statue of Unity समारक में होगा Memorial and Vista Center और एक भारत श्रेष्थ भारत भावन और इस समारक के बेस्मेंट में होगा विशाल म्यूजियम भी। नदी के सतर से 153 मीटर की उचाई पर होगा एक साथ 200 लोगों की कपैसिटी वाला Observation Desk वहाँ पहुचने के लिए होगा High Quality Escalator और दो High Speed Lifts जो एक साथ 50 लोगों को 4 मीटर प्रती सेकंड की स्पीड से यानि की तकरीबन 40 सेकंड में 153 मीटर की उचाई पर पहुचाएगा। अब सोचिए कि विंध्याचल परवतमाला, सरदार सरोवर बांध और आसपास की हर्याली और नर्मदा मैया के दर्शन का अनभव कैसा होगा। को मिलेगा गुजरात के आदिवासी कला और संस्कृती का अभूतपूर्व परिचे। की टीवी कैमरे। और इस स्मारक की खूबसूरती बढ़ाएगी 17 किलोमीटर लंबी वैली ओफ फ्लावर। जहां होंगे 16 प्रकार के व्रिक्ष, 10 प्रकार के छोटे-छोटे पौधे, 9 प्रकार के रंगीन पानवाले पौधे, 7 प्रकार के बोगन वेल, 10 प्रकार के वेल, ओर्नमेंट घास और बास सहित 20 लाखवन अस्पतियां। साथी कमलकुंड, ट्रैकिंग ट्रैक और नैचरल ट्रैक भी देखकर ऐसा लगेगा, जैसे एक विशाल, रंग विरंगी चादर, नर्मदा मैया ने ओढ़ ली हो। 3D प्रोजेक्शन मैपिंग, स्मारक की रौनक को और बढ़ाएगा। और इस अनुभव को और यादगार बनाएगी 500 प्रवासियों की क्षमता वाली Tent City, जहां होंगे 75 लगशरी, 74 डीलक्स और 100 स्टैंडर्ड टेंट्स, और हमारे प्रधान मंत्री नरेंद्र भाई के एक भारत, श्रेष्ट भारत के संकल्प को साकार करेगा ये समारक। इस मारक का सबसे खास हिस्सा होगा, जहां निर्मान होगा हर एक राज्ज के अपने गेस्ट हाउस का। की ख्याती को पूरे विश्व में फैलाती रहेगी और पीडियों तक युबाओं के लिए प्रेरना स्रोत बनकर बहती रहेगी। सरदार थे तो भारत एक अखन राश्ट्र है। सरदार थे तो देश में सुशासन की नीव रखी गई। जिसका सबूत होगा ये विश्व का सबसे उचा समारक। इस हव्व प्रतिमा को 31 अक्टूबर 2018 को सरदार साहब की जन्म जैनती के अवसर पर माननिये प्रधान मंत्री श्री नरेंद्र मोदी जी करेंगे देश को समर्पित। तो आईए मनाते हैं एक ता को अखन्ड ता को हम सब इस एतिहासिक ख्षन का हिस्सा बने। Statue of Unity अकंड भारत के प्रनेता को राष्टर की सर्वश्रेष्ट श्रदांचली जै हिंद।